पुल जला दिए गए हैं, पुल तोड़ दिए गए हैं और कश्तियां जला दी गई हैं।
सबका नंबर आएगा। I've been telling them on.
President Putin का ये कहना जो है वो नज़र आ रहा है।
आयरन फिस्ट के साथ इनके साथ डील। 200 से 250 लोग हैं जिनके आधार कार्ड और जिनकी चीजें कैंसिल कर दी गई हैं।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media बात करें कैसे भारत ने जो Canada को कहा था कि 41 डिप्लोमेट्स को निकाले, तो आज एक खबर आई है वो 41 डिप्लोमेट्स भारत से भाग गए हैं और पुतिन ने भी भारत का समर्थन कर दिया है Canada के मामले पे। और पुतिन ने कहा है कि भारत की ताकतवर फॉरेन पॉलिसी की वजह से भारत आज इतना ताकतवर है। तो पुतिन के समर्थन के बाद Canada के जो डिप्लोमेट्स थे भारत में वो दुम दबा के भाग गए हैं। और pakistani media कह रहा है कि अब भारत क्रीज से बाहर निकल के खेल रहा है और खालिस्तानी दुनिया में जहाँ भी छुपे हैं उन्हें टारगेट कर रहा है और दूसरे देशों पर भी दबाव बना रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
Canada ने इवैक्यूएट किए हैं अपने diplomats from Delhi to South East Asia. तो इसका मतलब ये है कि ये अब उस पॉइंट पर मामला पहुंच चुका है कि जहां पर वापसी की राह नहीं है, <laughs> वापसी की कोई गुंजाइश नहीं है, वापसी की गुंजाइश निश्ता, यानी ये कि पुल जला दिए गए हैं, पुल तोड़ दिए गए हैं और कश्तियां जला दी गई हैं।
So and there are few more left. They will also be, it's a matter of time. सबका नंबर आएगा। I've been telling them on P Gurus, भाई सबका नंबर आएगा। They don't believe me. तो सबका नंबर धीरे धीरे आ रहा है। India has started being run by India. So that is where the things have changed. That is why the West did not anticipate this kind of a response from India. They did not think this kind of a response will come from India and Indians will answer us or believe it like that. Canada, yesterday, Justin Trudeau was trying, we were trying to de-escalate with India, but India is adamant you have to get rid of your 41 diplomats from him because we want them to move on.
Putin साहब जो हैं उन्होंने इंडियन गवर्नमेंट को जो है वो बड़ा सराहा है, बहुत तारीफ़ें की हैं और उन्होंने कहा है कि जो हुकूमत है, भारतीय हुकूमत, वो जो इस वक्त काम कर रही है वो बहुत कमाल का काम है। इसकी वजह यह है कि इंडियन लीडरशिप जो है वो कह रहे हैं कि उसने मुल्क को जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग बना दिया। दुनिया की सिचुएशन है उसमें रशिया इंडिया के साथ खड़ा होता हुआ नज़र आता है। जो कुछ हुआ है और जो सिचुएशंस चलती रही हैं और जो इवेंट्स हुए हैं उसके बाद एक मरतबा फिर प्रेसिडेंट पुतिन का ये कहना जो है वो नज़र आ रहा है।
कामयाबी भारत की और modi एडमिनिस्ट्रेशन की है कि उन्होंने Canada से इस चीज को शुरू किया है। अब जो राज जो आपके खालिस्तानी हैं उनके खिलाफ यहाँ अमेरिका के अंदर भी स्टेट डिपार्टमेंट भी एक्टिव हो गया, एफबीआई भी एक्टिव है, यूके के अंदर भी चीजें हैं दोनों साइडों पे। कल फिर उन्होंने भारत का झंडा यूके में एम्बेसी के सामने जलाया। लेकिन जो मैं मुझे यहाँ बैठ के पता लगे आयरन फिस्ट के साथ इनके साथ डील किया जा रहा है। तकरीबन 200 से 250 लोग हैं जिनके आधार कार्ड और जिनकी चीजें कैंसिल कर दी गई हैं, जिनकी प्रॉपर्टियां जो हैं भारत के अंदर वो उनको तहवील में ले लिया गया। तो इंडिया इस वक्त मेरे ख्याल में इन्होंने जो ट्रूडो ने जो भंडारा खोला था उसमें उनको अब इस वक्त इंडियन गवर्नमेंट जो है उनके पास they have they have more leverage to come out of the crease and play, और वो कर रहे हैं। मैंने जिस तरह आपको बताया है कि इन इनके इस, इस चीज की वजह से उनको अपना एक तो पता चल गया है कि हमारा हमारी पोजीशन क्या है, और जिस तरह आपने खुद फरमाया है कि इस वक्त डॉक्टर जयशंकर अमेरिका से कॉन्फिडेंस गेन कर वापस गेन करके वापस गए हैं, और and he is coming out of the crease to make shots, और they are doing it. और उसमें इस वक्त जो मैंने मैं जो देख रहा हूँ कि Trudeau's future is over as a politician, matter of fact, कि यहाँ से सिर्फ दालें जाती थी, भारत एक्सपोर्ट करता था Canada, और जब वो नहीं ले रहे तो Canada Canada के फार्मर्स जो हैं वो भी सफर करेंगे। और Canadian इकानमी पहले ही जो थी स्लगिश थी। आप आप उनकी टोन देखें जो डोनाल्ड ट्रंप साहब, ट्रूडो साहब की जो रिसेंट स्टेटमेंट आई है कि हम खामोशी से काम करना चाहते हैं। भाई खामोशी से आप काम करना चाहते हैं, आप खामोशी का क्या मतलब है कि you want you know खुल के बात करो उनको, कहो यार हमसे गलती हुई है, जो कुछ भी है हमारे साथ, we wanted to move on with it. मेरे ख्याल में they have to do
लेकिन लेकिन तारड़ साहब, अमेरिकन तो कहते हैं कि दी Canadian एविडेंस जो है वो क्रेडिबल है। वो अलहदा बात है कि डिप्लोमेटिक सपोर्ट ना मिलना, लेकिन एविडेंस तो है।
नहीं क्रेडिट एविडेंस, बल्कि यहां तक बात की जा रही है कि हो सकता है, ये खबर है एक किसी हद तक, I am not sure how strong it is, कि Americans they have given them the information about it. I five में से एक किसी ने दिया था। लोग डिफरेंट किस्म की स्पेकुलेशन करते हैं, लोग ये स्पेकुलेट करते हैं कि maybe this was the news broken by American. लेकिन यहाँ पे मैं एक और चीज बात बताना चाहूंगा आपको कि uh, जो आपने अमेरिका की बात की है उसमें थोड़ा सा उसमें वजन मैं महसूस करता हूं। American ambassador in India even then has uh, uh, given a, a, a very uh, imbalanced kind of statement at the same time against India, matter of fact, not in a favor of India, against India. लेकिन मेरे ख्याल में जो जो ट्रूडो साहब की भी बात आई थी जो सामने आई है सामने, उन सर्कमस्टांस में देखा जाए तो या तो फिर इंटायर उनका प्लान जो है इंडो पैसिफिक का, ग्लोबल साउथ का, वो सारा कुछ खत्म होता नजर आता है।
लेकिन वेस्ट तो फिर कमजोर हो गया तारड़ साहब, अगर इंडिया के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं और इंडिया अगर उनके घर जाके इस तरह की एक्टिविटी करता है तो फिर वेस्ट वाली वो तो गल तो कोई ना रहेगी उन्होंने।
वेस्ट वाले कोई बात इसमें कोई शक नहीं है, मैं एग्री करूंगा इसमें। वेस्ट वेस्ट बहुत पीछे जा चुका है और इस वक्त यार ये आखिरी सांस ले रहे हैं, बिल्कुल आखिरी सांस। अपने अब भी सारे अंडे भारत की बास्केट में रखना, ये भी इनकी कमजोरी की अलामत। और मैं ये मैं बिल्कुल इसमें एग्री करूंगा। अमेरिका के हालात आप देखें, अगर अमेरिका ही लीड कर रहा है ना इस वक्त वेस्टर्न सिविलाइजेशन।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो कनाडा के डिप्लोमेट्स ने अच्छा किया शरीफों की तरह भारत से निकल के, वरना भारत उन्हें धक्के मार के निकलता। और पुतिन ने जो भारत की तारीफ की है, तो पुतिन भारत की तारीफ उसने पहले भी की थी, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है। और ट्रूडो जो कह रहा है कि प्राइवेटली अब बातचीत करने के लिए, तो ट्रूडो ने पब्लिकली जो हरकत की थी उसके बाद कोई बातचीत प्राइवेटली नहीं होगी। ट्रूडो ने सोचा था कि वो भारत के ऊपर दबाव बना पाएगा, ट्रूडो ने गलत सोचा था। तो पब्लिकली एपोलॉजी के बिना भारत ट्रूडो से अब प्राइवेटली कोई बातचीत नहीं करेगा और जो भी चीज़ होगी वो पब्लिकली होगी। और pak media ने सही कहा कि खालिस्तानियों को अब छुपने की जगह नहीं मिली, क्योंकि अब अमेरिका में भी उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है और भारत इस मामले को बहुत ही गंभीरता से ले रहा है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि कनाडा की मुश्किलें सिर्फ अभी शुरू हुई है, मुश्किलें अभी कनाडा की और भी ज़्यादा बाकी है। तो ट्रूडो अगर सोचता है कि अभी वो बच गया तो ऐसा नहीं है, ट्रूडो की मुश्किलें सिर्फ शुरू हुई है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.